Hello friends, welcome to our channel ChartwithTrade. I hope you all are making money in this market. आज breakout चार्ट सीरीज में मैं तीन स्टॉक सिलेक्शन किया हूं और तीनों स्टॉक का हम डिटेल्स में chartanalysis करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और चलते हैं एनालिसिस पर। आज का जो पहला ब्रेकआउट स्टॉक है, स्टॉक का नाम है ashokleyland. और आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है ये ओपन हुआ है ashokleyland का। और जो यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ, वीकली टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ। अगर आप इस चार्ट को देखेंगे तो देखिए ये ashokleyland का जो लार्जर पिक्चर है, जैसे कि स्टॉक कौन सा ट्रेंड में चल रहा है और कौन सा चैनल में चल रहा है। अगर आप देखेंगे तो अगर मैक्सिमम स्टॉक जो कि अभी अप ट्रेंड है वो एच डी एफ सी हो सकता है, H D F C bank हो सकता है। हमेशा स्टॉक जो है एक चैनल में चलते हैं। technicalanalysis का जो chartanalysis का एसेंशियल है, हमेशा लार्जर टाइम फ्रेम में स्टॉक जो है एक चैनल में हमेशा चलते हैं। इधर अप ट्रेंड चैनल में चल सकते हैं, नहीं तो डाउन ट्रेंड चैनल में चल सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल चैनल में वहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहे होंगे। ये टाइप का सिनेरियो हो सकता है। तो अगर ashokleyland का चार्ट आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे इसका लार्जर टाइम फ्रेम में ashokleyland देखिए इस ट्रेंड लाइन को बार बार रेस्पेक्ट कर रहा है। और जो मार्च 2020 में जो लो बना था, जिसका प्राइस जो लो बना था 33 के आसपास, देखिए इसी ट्रेंड लाइन को वहां पे support लिया था, जो कि ट्रेंड लाइन यहाँ से आ रहा है लगभग 1999 से यहाँ पे देखिए ट्रेंड लाइन के आसपास से आ रहा है। देखिए कितना बार इस ट्रेंड लाइन को प्राइस ने support दिया है, दो बार हो गया, तीन बार हो गया, चार बार हो गया, फिर टाइम भी इस ट्रेंड लाइन को प्राइस ने रेस्पेक्ट किया है। तो मतलब जब भी इस support के आसपास प्राइस आता है, उस, उसका जो चैनल का अपर एंड है उसके आसपास प्राइस हमेशा से जाता है। मतलब उसका चैनल का लोअर ट्रेंड लाइन के पास प्राइस आएगा, उसके बाद अपर ट्रेंड लाइन के पास जाकर उसको resistance मिलता है। तो अगर उसी हिसाब से देखेंगे तो देखिए ऑलरेडी एक अप ट्रेंड चैनल में प्राइस चल रहा है और जो शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम में यहाँ पे breakout आया है। लार्जर पिक्चर जो है हम देखे अभी चार्ट में कि प्राइस हमेशा जो चैनल का लोअर एंड से support लेकर बाउंस करता है एंड resistance उसको मिलता है और चैनल का अपर ट्रेंड लाइन में। तो अभी तक देखिए टाइम तो लगेगा ऊपर, ऊपर तक जाने में, तो लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे एक सिनेरियो था जिसमें यहाँ पे breakout पहले आया था 105 के आसपास। उसके बाद देखिए यहाँ पे उसको support लिया breakout को हमेशा से बताया हूँ, जब भी resistance जोन का breakout आता है, जब भी प्राइस पुल बैक करेगा, वही resistance जोन जो है act as a support zone. तो प्राइस एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ है, यहाँ पे प्राइस ने support लिया, उसके बाद देखिए यहाँ पे support लेकर प्राइस देखिए यहाँ पे उसका resistance जोन था 135 से एंड 139 का एक मेजर resistance जोन था। वहां पे देखिए इसको इस जोन में प्राइस ने बार बार यहाँ पे रिजेक्शन किया है, तीन बार यहाँ से रिजेक्शन किया है। अगर मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो देखिए उसका मेजर resistance जोन जो है वो 39। आज का जो कैंडल है देखिए अभी 2-3 दिन से हाई volume एक्टिविटी से priceaction बन रहा है और breakout से पहले यहाँ पे प्राइस ने भी कंसोलिडेशन ऑलरेडी कर चुका है। कंटिन्यूसली 3-4 दिन से प्राइस ऊपर जा रहा है। अगर कल गैप अप होता है तो प्राइस शायद यहाँ पे पुल बैक कर सकता है, तो आपको हमेशा से पुल बैक के लिए रेडी रहना है। लेकिन priceaction अच्छा बना है, यहाँ से प्राइस ऊपर जाने के लिए रेडी है। अभी के लिए प्राइस में जो support बनेगा वो बनेगा 130। मुझे लगता नहीं कि 130 के नीचे प्राइस को क्लोजिंग देना चाहिए, क्योंकि प्राइस ऑलरेडी एक अप ट्रेंड में चल रहा है और यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म resistance है उसको breakout किया है और breakout से पहले कंसोलिडेशन भी हुआ है, उसके साथ volume एक्टिविटी भी कुछ हुआ है यहाँ पे। अभी के लिए जो उसका लेटेस्ट, लेटेस्ट resistance बन रहा है वो बन रहा है 167 एंड 168 के आसपास। लेकिन मेरा जो व्यू यहाँ पे ashokleyland में है, क्योंकि यहाँ पे चैनल का लोअर ट्रेंड लाइन से प्राइस ने बाउंस किया है तो उसको चैनल का अपर ट्रेंड लाइन तक जाना चाहिए, जो कि 280 से 300 के आसपास यहाँ तक प्राइस जाना चाहिए। देखिए टाइम तो लगेगा, ओवरनाइट कुछ भी नहीं होता है, शायद ऐसा करके टाइम वाइज जा सकता है। और आप इन्वेस्टर है तो आपके हिसाब से आप उसको होल्ड कीजिएगा। और आपको देखिए chartpattern कितना भी अच्छा हो जाए, आपका रिस्क रिवार्ड और ट्रेड लेने से पहले आपको हमेशा से आपको कितना लॉस लेना है उसको डिसाइड करना है और आपके क्वांटिटी के ऊपर हमेशा से फोकस करना है। मैं आपको हमेशा से बताया हूँ क्वांटिटी कभी भी ओवर लिवरेज नहीं लेना है। आई होप कि आप priceaction समझ पाए होंगे। तो आपको आपके risk reward and quantity management ऊपर फोकस करके आपको इसको आपके राडार में रखना है और आपके वॉच लिस्ट में ऐड करना है। ये हो गया हमारा पहला Breakout Stock. आई होप कि आप समझ पाए होंगे। अगर कुछ डाउट है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। और जो दूसरा Breakout Stock है, स्टॉक का नाम है अपोलो माइक्रो सिस्टम। अगर अपोलो माइक्रो सिस्टम का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट किया हूँ वीकली टाइम फ्रेम। देखिए स्टॉक जो है उसका जो लाइफ टाइम हाई प्राइस है वो 480 का। 480 का हाई लगाने के बाद देखिए प्राइस कंटिन्यूअसली के डाउन ट्रेंड में चल रहा था। तो उसके बाद कोविड की वजह से मार्च 20 में यहाँ पे करेक्शन आया और वहाँ पे बॉटम भी बना। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूअसली प्राइस एक बाउंस का जबरदस्त बाउंस किया और ऑलरेडी एक साल से प्राइस यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर ये तो हो गया उसका लार्जर पिक्चर हो गया। और जो वीकली टाइम फ्रेम में इसके लिए जो मेजर resistance जोन है वो 157 से 159 के एरिया में है। अगर मैं इसको आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो डेली टाइम फ्रेम में देखिए स्टॉक के लिए 125 से 127 तक एक मेजर resistance जोन था। जैसे कि प्राइस देखिए बार बार यहाँ से प्राइस ने रिजेक्शन कर रहा था। देखिए तीन बार यहाँ पे रिजेक्शन किया है। और आज का कैंडल देखेंगे तो यहाँ पे देखिए हाई volume के साथ यहाँ पे आज का कैंडल breakout आया है। और जो कैंडल का आज क्लोजिंग है अपर साइड में हुआ है, मतलब ऊपर साइड में प्राइस को प्राइस ने रिजेक्शन नहीं किया है, मतलब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग हुआ है। अगर हम यहाँ पे सारा पैरामीटर देखेंगे यहाँ पे बुलिश सिनेरियो दिखाई दे रहा है और मुझे लगता नहीं कि प्राइस को 115 या 117 के नीचे क्लोजिंग देना चाहिए, क्योंकि 115 एंड 117 जो एरिया है अभी अभी के लिए act as a support area. तो यहाँ से प्राइस इमीडिएट उसका resistance जो है 157 से 160 तक यहाँ पे प्राइस जा सकता है और यहाँ पे जो support लेवल है 115 से 107 का एक support है बन रहा है प्राइस के लिए। अगर priceaction को यहाँ पे हम अज्यूम करेंगे जो कि पैटर्न अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है inverted head and shoulder pattern. ये हो गया उसका लेफ्ट शोल्डर, ये हो गया उसका हेड, अभी जो राइट शोल्डर है अंडर कंस्ट्रक्शन है। अगर राइट शोल्डर हो जाता है और यहाँ पे breakout आ जाता है, उसके बाद प्राइस के लिए और मेजर resistance कहाँ पे नहीं है, उसके बाद प्राइस जा सकता है 450 तक। अभी 160, 158, 160 के बाद हम फिर से इसको रिव्यू करेंगे, लेकिन अभी के लिए इसमें अच्छा chartpattern बना है। जो third and final breakout stock है, स्टॉक का नाम है orientpapers. अगर आप जेके पेपर को बाय नहीं किए हैं, जो कि हमने शेयर किए थे 168 के आसपास, उसको एनालिसिस किए थे, अगर उसको अभी तक और पेपर इंडस्ट्री में आपको पोजीशन बना, बनाना है तो एक स्ट्रॉन्ग चार्ट बना है, वो बना है orientpapers में, क्योंकि पर सेक्टर जो है अभी बुल रन में चल रहा है, सारा स्टॉक भाग रहा है, बस हमको स्ट्रॉन्ग चार्ट को आइडेंटिफाई करना है। देखिए यहाँ पे जो orientpapers में यहाँ पे पहले तो बना है, देखिए एक inverted head and shoulder pattern बना है और उसके साथ उसका जो मेजर resistance जोन था वो 30 से 31 के आसपास था। अगर मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो देखिए प्राइस तो यहाँ पे हाई volume के साथ पहले breakout आया था, उसके बाद एक करेक्शन है, करेक्शन के बाद देखिए प्राइस आज का जो कैंडल बना है हाई volume के साथ आज का एक बुलिश कैंडल यहाँ पे बना है, तो इसलिए मुझे लग रहा है कि प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। और स्टॉक जो है अभी के लिए जो 30 का लेवल है, 30 के लेवल के नीचे प्राइस को क्लोजिंग नहीं देना चाहिए। जो 30 लेवल है अभी के लिए act as a support level. और उसका जो इमीडिएट resistance जोन है, इमीडिएट resistance जोन है, पहला resistance जोन यहाँ पे आएगा 35 के आसपास। अगर 35 के ऊपर प्राइस टिक जाता है उसके बाद प्राइस जा सकता है 54 से 55 तक प्राइस जा सकता है। वहां पे प्राइस जाएगा, उसके बाद हम फिर से चार्ट रिव्यू करेंगे। उसके साथ आपका money management and quantity management and risk reward and trade लेने से पहले हमेशा से आपको रिस्क डिफाइन करना है और आपको ये तीनों स्टॉक का आप, आपके राडार में रख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कुछ डाउट है तो वीडियो नीचे कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching.